हेलो दोस्तों, आज आपको बताने जा रहे हैं surface chemistry VVI question, important question, और इसी से 100% जो है ना इसी से पूछा जाएगा, क्योंकि आपको हम एनालिसिस करके ये वीडियो बना रहे हैं। आप बिलीव करें 100% इसी से पूछा जाएगा, इससे आउट नहीं पूछा जाएगा। यदि आप चाहते हैं कि 90% मार्क्स मेरा भी आए बोर्ड एग्जाम में, तो आप इस चैनल पे जुड़े रहिए, कंटिन्यू वॉच कीजिए, जितना भी नोटिफिकेशन आपको जाता है सबसे पहले आप देखिए और पढ़िए। आप चाहते हैं कि मेरा संघर्ष बेकार ना जाए, जितना हम संघर्ष कर रहे हैं उसमें हमको सफलता मिले, तो आप बस इस चैनल के माध्यम से पढ़ते रहिए और आपको 100% सफलता मिलेगा। ठीक है, और इस चैनल पे बता देते हैं आपको मैथ, फिजिक्स, केमिस्ट्री, मतलब हर सब्जेक्ट का आपको वीडियो प्रोवाइड किए करवाया जाता है, जिससे कि आपको दिक्कत बोर्ड एग्जाम में ना हो। तो चलिए शुरू करते हैं बिना टाइम लैप्स किए हुए। लेकिन संघर्ष आप इतना करो जो खुद पर जो है ना ऐसा लगे, कभी कभी ऐसा ना लगे कि हम खुद से क्या कर रहे हैं, गलती कर रहे हैं, अपने आप में ही कभी ऐसा फील ना हो जो कि हम इस प्रकार से तैयारी कर रहे हैं जो कि हम एग्जाम में फेल हो जाएँगे। ये हमारा दिल भी कभी-कभी गवाही देता है। तो इस चीज़ को आप जो है ना नेगेटिविटी को हटाइए और पॉजिटिविटी में आइए। हमेशा आप सोचिए कि मेरा संघर्ष इतना अच्छा हो, इतना अच्छा हो कि हम सफलता की ओर पहुंच जाएं। ठीक है, और दूसरा बात यह है क्या कि खुद, खुद के प्रति जो है ना ईमानदारी जो है दिखाइए, क्योंकि ये ईमानदार बनना जो है ना आपके लिए अच्छा है, दूसरों के लिए अच्छा नहीं है। ठीक है, तो इसलिए आप खुद ईमानदार बनने का प्रयास कीजिए और सतत प्रयास कीजिए, लगातार एकदम कंटिन्यू आप पढ़िए और अभी से ही जारी रखिए पढ़ाई, क्योंकि लास्ट में क्या होगा, आप पूरी तरह से जो है ना क्या होते हैं, पूरी तरह से नर्वस हो जाते हैं, क्या पढ़ना क्या नहीं पढ़ना। धीरे धीरे क्या हो रहा है, आपका सिलेबस अब बढ़ते जा रहा है, आप सर पढ़ा रहे हैं, सिलेबस बढ़ रहा है, जिससे क्या होगा आपको दिक्कत हो सकता है। इसलिए कहते हैं जैसे वीडियो आता है वैसे जैसे आपको नोटिफिकेशन मिलता है आप फटाक दबड़ देखिए, जिससे क्या होगा आपको, आपको दिक्कत नहीं होगा और आप धीरे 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 क्या करेंगे, मैनेज करके आप पढ़ाई करते रहेंगे और सफलता आपके करीब पहुंचता दिखेगा। ठीक है ना, तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं कि क्वेश्चन नंबर वन क्या है। क्वेश्चन नंबर वन, जो पदार्थ जल का पृष्ठ तनाव कम कर देता है कहलाता है क्या? विद्युत अपघटय, विद्युत अनपघटय, पृष्ठ सक्रिय कारक, नन, इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर हो जाएगा सी, पृष्ठ सक्रिय कारक। फास्फोरस पेंटाऑक्साइड एक अच्छा क्या है? अधिशोषक है, अवशोषक है, रंगनाशक है, अवकारक है। तो फास्फोरस पेंटाऑक्साइड एक अच्छा अवशोषक है। नेक्स्ट, विद्युत क्षेत्र के प्रभाव से कोलाइडी कणों का गमन कहलाता है, अपोहन कहलाता है, टिंडल प्रभाव, पायस, विद्युत कण संचलन संचलन। तो इसका आंसर हो जाएगा विद्युत कण संचलन। नेक्स्ट फोर नंबर, कोलाइडी विलयन की कौन सी अवस्था में होती है? तो कोलाइडी विलयन की कौन सी अवस्था कुहासा अवस्था में, कुहासा में होती है? तो गैस का द्रव में परि, परिक्षेपण। दोस्तों मंजिल उन्हीं को मिलती है जिनके सपनों में जान होते हैं। पंखों से कुछ नहीं होता, हौसलों से उड़ान होते हैं। इसलिए आप अपने अंदर के हौसलों को जगाए रखिए, विल पावर को जगाए रखिए और संघर्ष जारी रखिए। सफलता जरूर एक दिन ना एक दिन आपको मिलेगा और आप बस निरंतर प्रयास करते रहिए। डीमोटिवेट होने की कोई आवश्यकता नहीं है। आप हमेशा अपने आप पर विश्वास रखिए, हर चुनौती को आप पार कर सकते हैं। आप, आप में वो कैपेबिलिटी है, आप पहचानिए, आप कुछ कर सकते हैं। आपको हिम्मत नहीं हारना है, हमसे नहीं हो सकता, बहुत टाइम है अभी। आप यदि निरंतर प्रयास करेंगे तो अच्छा मार्क्स आपको आएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अधिशोषण की प्रक्रिया होती है ऊष्माशोषी, पृष्ठीय घटना, ऑक्सीकरण, अवकरण। तो अधिशोषण की प्रक्रिया होती है दोस्तों पृष्ठीय घटना होती है। नेक्स्ट, रासायनिक अधिशोषण अभिक्रिया है उत्क्रमणीय, अनुत्क्रमणीय, बहुलीकरण, इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों उत्क्रमणीय, ए। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से को, निम्न में से किसमें टिंडल प्रभाव नहीं पाया जाता है? चीनी के घोल में, सोने का कोलाइडी घोल में, सस्पेंशन में और इमल्सन में। तो दोस्तों टिंडल प्रभाव जो नहीं पाया जाता वो चीनी के घोल में नहीं पाया जाता है, ये तीनों में पाया जाता है, ठीक है ना, इमल्सन, सस्पेंशन और सोने, सोने की कोलाइडी घोल में, चीनी के घोल में नहीं पाया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट एट नंबर क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा द्रव स्नेही कोलाइड, द्रव से नहीं कोलाइड है? मतलब क्या कि जो द्रव से प्यार करता है वो कौन सा कोलाइड? दूध है, गोंद है, कोहरा है, रक्त है। तो ये हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा गोंद।
नेक्स्ट, निम्नलिखित में से ठोस ठोस समुदाय कौन है? द्रुम, केक, संश्लेषित जेम, प्यूमिस पत्थर। तो इसका आंसर हो जाएगा सी, संश्लेषित जेम। दूध एक उदाहरण है जेल का, सोल का, निलंबन का, पायस का। तो दूध एक उदाहरण है पायस का। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर अलेवन, रक्त पर कौन सा आवेश पाया जाता है? शून्य, ऋणात्मक, धनात्मक, गैस में द्रव। तो रक्त में ऋणात्मक आवेश पाया जाता है। नेक्स्ट, तेल तथा पानी के संयोग से बना कोलाइडी विलयन कहलाता है। जिओलाइट, मिसेल, पायस, इमल्सन। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा इमल्सन। तेल और पानी के संयोग से बना कोलाइडी विलयन इमल्सन कहलाता है। नेक्स्ट, किस गैस का अवशोषण चारकोल के द्वारा सबसे अधिक होता है? CO, carbon monoxide, NH3, ammonia, N C C L three, nitrogen trichloride, hydrogen. तो सबसे अधिक अवशोषण पाया जाता है इसमें गैस का CO, carbon monoxide में सबसे अधिक होता है। तेल को वसा में बदलने, तेल को वसा में बदलने हेतु प्रयुक्त उत्प्रेरक क्या है? PbO2, MnO2, Ni, CrO2। Lead dioxide, lead dioxide, manganese dioxide, Ni, chromium dioxide. तो इसका आंसर हो जाएगा निकेल, निकेल। नेक्स्ट, उत्प्रेरक की व्याख्या सबसे पहले करने वाला वैज्ञानिक था सीले, प्रिस्टले, लेब-, लेबोसिए, बर्जिलियस। तो इसका आंसर हो जाएगा सबसे पहले उत्प्रेरक का जो व्याख्या किया था वो बर्जिलियस ने किया था। टिंडल प्रभाव प्रदर्शित करता है वास्तविक घोल को घोल द्वारा, कोलाइड, कोलाइड द्वारा, न इनमें से कोई नहीं। तो टिंडल प्रभाव जो है प्रदर्शित करता है वास्तविक घोल द्वारा। अपमार्जक को कहा जाता है, अपमार्जक को कहा जाता है पृष्ठ सक्रियण, कोलाइड, निलंबन, नन। तो अपमार्जक को पृष्ठ सक्रियण कहा जाता है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन कोलाइड, कोलाइडल घोल नहीं है? जल, दूध, गोंद, धुआं। तो इसमें से सभी कोलाइड घोल है, दूध, गोंद, धुआं, ये तीनों कोलाइड घोल घोल है। इसका आंसर जो हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा जल। जल कोलाइडल घोल नहीं है। नेक्स्ट, कोलाइडी सोल वास्तविक विलयन निलंबन, विषमांगी सोल और समांगी सोल। तो इसका आंसर हो जाएगा विषमांगी सोल। द्रव स्नेही कोलाइड के स्थायित्व का प्रमुख कारण होता है आकार, आवेश, घनत्व, द्रवीकरण। तो द्रव स्नेही कोलाइड का स्थायित्व का प्रमुख कारण होता है आवेश। नेक्स्ट, निम्न में से धनावेशित सोल का उदाहरण है स्वर्ण, जिलेटिन, FeOH का whole thrice, A S two S का A S two S three. तो इसका आंसर हो जाएगा जिलेटिन। नेक्स्ट, साबुन ग्रीस को किसके द्वारा निकालता है? अधिशोषण, इमल्सीकरण, स्कंदन, नन। तो इसका आंसर दोस्तों हो जाएगा बी, इमल्सीकरण। क्वेश्चन नंबर 23, एंजाइम का मुख्य अवयव होता है प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, वसा, हार्मोन्स। तो एंजाइम का मुख्य अवयव है प्रोटीन। नेक्स्ट 24 नंबर क्वेश्चन देखेंगे, उत्प्रेरक एक वस्तु है जो उत-, उत्पाद के साम्यावस्था सांद्रण को बढ़ा देता है, प्रतिक्रिया के साम्य स्थिरांक को परिवर्तित कर देता है, साम्यावस्था प्राप्त करने के समय को कम कर देता है। तो इसका आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट, विलायक सनही कोलाइड कहलाता है लायोफिलिक, लायोफोबिक, ना लायोफिलिक और ना लायोफोबिक। तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों, विलायक से नहीं को बोलते हैं हम लोग लायोफिलिक। और 26 नंबर क्वेश्चन, विलायक विरागी कोलाइड कहलाता है लायोफिलिक, लायोफोबिक, ना लायोफिलिक और ना लायोफोबिक। तो इसका आंसर हो जाएगा लायोफोबिक। विरागी मतलब क्या, वो जल से प्यार नहीं करता है तो उसको फोबिक कहते हैं, और जो जल से प्यार करता है, विलायक से प्यार, उसको फिलिक कहते हैं, ठीक है ना। आइसक्रीम बनाते समय जिलेटिन मिलाते हैं क्योंकि आइसक्रीम से जल को सोखता है, आइसक्रीम को जमाता है, दूध को फाड़ता है, इनमें से सभी। तो इसका आंसर दोस्तों हो जाएगा आइसक्रीम को जमाता है जिलेटिन। नेक्स्ट, निम्न में से द्रव स्नेही कोलाइड का उदाहरण है स्वर्ण, गंधक, कोयला, जिलेटिन। तो इसका आंसर हो जाएगा जिलेटिन। नेक्स्ट, निम्न में से टिंडल प्रभाव संभव नहीं है, निलंबन, पायस, शर्करा विलयन, स्वर्ण सॉल। शर्करा विलयन में टिंडल प्रभाव संभव नहीं है। नेक्स्ट, माध्यम में कोलाइडी कणों की अनियमित अनियमित गति जिग जैग मोशन कहलाती है पेप्टीकरण, अपोहन, स्कंदन, ब्राउनी गति, ब्राउनी गति कहलाती है। नेक्स्ट, कोलाइडो को आवेश विहीन करके अपक्षेपित करना कहलाता है अपोहन, स्कंदन, परिरक्षण, पायसीकरण। इसका आंसर हो जाएगा स्कंदन। नेक्स्ट, निम्न में से कौन सा विलयन कोलाइडी नहीं है? तेल तथा पानी, दूध तथा पानी, थम्सअप, सादा पानी। तो सादा पानी इसमें से कोलाइडी नहीं है। नेक्स्ट, टॉय टोइलिन नामक एंजाइम का स्रोत है आंत, आमाशय, जीभ की लार, अग्नाशय। तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों जीभ की लार। तो दोस्तों इस प्रकार से आपको 33 क्वेश्चन बताए हैं और इसी में से आपको पूछा जाएगा इस चैप्टर से।
तो बस आप अपने दोस्तों के बीच में इसको शेयर कर दीजिए और अच्छा लगा हो आपको तो इसको आप क्या कीजिए, इस इस वीडियो को लाइक कीजिए, अधिक से अधिक दोस्तों के बीच में इसको शेयर कीजिए। फिर मिलते हैं नया वीडियो में।